यहां पर हम आपको दुन्या बर के अद्बूत जीओं के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं ठीक इसी तरह आज के वीडियो में भी हम आपको एक बेहदी अद्बूत और खुबसुरत पकसी के बारे में बताने वाले हैं अपने विचीत्र और अनवखे गुण के कारण दुन्या बर के जीव वैग्नानिकों के दिमाग में बसा हम बात कर रहे होट जिन पकसी की जो की पुरी दुन्या में सिर्फ अमेजॉन के वर्सावन में पाया चाता है आज के इस वीडियो में हम इस पकसी के जिवन चक्र उसकी पाचन प्रणाली अद्बुक सारीरिक विशस्ता और रहन साहन के बारे में चाने देखे होट जिन के बारे में जानने के लिए हम चलते एमेजॉन ड्राइन फोरेस्ट में होट जिन मद्यमाकार का पकसी है जिसकी वजन 800-900 ग्राम होता है इसके सरीर पर भूरे और सफेद रंके पंक होते हैं और सिर्फ पर मोर की तरह कलगी भी होती है जिसके कारण यह बहुत ही खुबसूरत लगता है और जिनकी सबसे अद्बुत विशस्ता इसकी पाचन प्रणाली इसका पाचन तंत्र दुन्या के बैक्टेरिया पाए जाते हैं जो गाय के पेट में होता है यह बैक्टेरिया सेल्यूलोज नामक पदार को तोड़ने में मदद करते हैं जो पत्तियों में पाया जाता है और जीन पक्सी की एक और विशस्ता उनके बच्चे में होती है जब अंडे में से बच्चे बहार नि होती है होड जिन को जिवित जिवासमा भी कहा जाता है क्योंकि यह चौसर्ट मिलियन साल से इस दर्थी पर मौझूद है और इनका व्यवार भी प्राचिन डाइनासुर जैसा ही होता है होड जिन अपना ज्यादा तर समय पेट पर ही बिताते हैं इसको पेट पर ही खाना मिल है क्योंकि यह पेट के पत्ते फॉल और फुल खाता है यह ज्यादातर समय में ही पाए जाते हैं इसका गौसला नदी के पास उंचे पेडों पर बनाते हैं इसका प्रजननकाल मौनसुन में आता है इसके बाद मादा दो से तीन अंडे देती है नर और मादा दोनों मिलकर अ नहीं पर सकता है इसलिए यह कभी भी माइगरेट नहीं करते हैं इसकी आवाज भी बहुती खास होती है जिसे हंक कहा जाता है होट जीन एक बहुती अनुखा पक्सी है इसलिए इसकी सुरक्सा के लिए उचित कदम उठाना आवस चके इसकी अनुखी सारी रिक्षमताओं वेगना निको को आश्चर चकित करके रखा है विदि आपको वीडियो पसंद आया होगा यदि वीडियो अच्छा लगाए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें साथ ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले